बीएसपी सुप्रमेव मायावती ने हातरस कार्ण को लेकर योगी सरकार पर निशाना साधा है हातरस कार्ण में बाबा भुले पर सक्त कारवाई करने की मांग की गई है और साथ ही कहा है कि इस मामले में सरकार को अपने राजनेतिक स्वार्त में भीला नहीं पढ़ना चाहिए ताकि आगे लोगों को अपनी जानना गवानी पड़े सोशल मीडिया पर मायावती ने एक के बाद एक तीन ट्वीट कियें जिसमें उन्होंने लिखा है देश में गरीबों दलीतों और पीडितों आदी को अपनी गरीबी और अन्ने सभी दुखों को दूर करने के लिए हातरस के भोले बाबा जैसे अनेकों और बाबाओं के अंदविश्वास और पाखनवाद के भैकावे में आकर अपने दुख और पीडा को और नहीं बढ़ाना चाहिए यह सला है बलकि बाबा साहब डॉक्टर भीमराओं अंबेटकर के बता हुए रास्तों पर चल कर इन्हें सत्ता खुद अपने हातों में लेकर अपनी तकदीर खुद बदलनी होगी अर्थात इन्हें अपनी पार्टी बीएसपी से जुड़ना होगा तभी ये लोग हातरस जैसे कांडों से बच सकते हैं जिसमें 121 लोगों की जान चली गई जो की अती चिंता जनक है हातरस कांड में बाबा भोले सहीत अन्य जो भी दोशी है उनके विरुद सकत कारवाई होनी चाहिए ऐसे अन्य और बाबाओं के विरुद भी कारवाई होनी चाहिए इस मामले में सरकार को अपने राजनेतिक 108 में धीलापन नहीं लाना चाहिए ताकि आगे लोगों को अपनी जानना गवानी पड़े ये मायवती का स्टेटमेंट है